कि श्री हनुमंत लाल जी महाराज ने भगवान जी को पहचान लिया। कैसे पहचाना? बस एक चौपाई राम जी ने कहा, राम जी ने बोली कि आपन चरित कहा मैं गाई, कहु विप्र निज कथा बुझाई। तो प्रभु पहचानी परिहु गए चरना, और सो सुख उमा जा।
उमा जाए नहीं बरना।
जीवन का सच्चा सुख क्या है ये बताया गया है। जीवन का सच्चा सुख ये चौपाई बता रही, बोले प्रभु पहचान। दुनिया से आपने बहुत पहचान कर ली, दुनिया घर बार जाना, घर अरु मकान जाना, नाते रिश्तेदार जाना, जाना जहाना है, अपना अरु पराया जाना, रुपया और पैसा जाना, पर उसे नहीं जाना तुझे जिसके पास जाना है, उसे नहीं जाना तुझे जिसके पास जा।
जिसके पास जाना है।
इसलिए प्रभु पहचान। कैसे हनुमान जी ने पहचाना कि राम जी ने कहा ये मैं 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 अयोध्या के राजा के यहां जन्मा, मुझे घर से बाहर निकाल दिया गया, यहां मेरी पत्नी का हरण हो गया, और मैंने ये पूरी कथा गा करके सुना दी। राम जी ने कहा कि प्रभु, हनुमान जी ने कहा कि मेरे प्रभु अगर ये घटनाएं जो आपके जीवन में घटी ना, अगर दुनियादारी का अगर सांसारिक व्यक्ति होता और उसके पिताजी कहते हैं मैं पूरी अपनी फैक्ट्री, पूरी कंपनी, पूरी जहां का मैं तुझे मालिक बना रहा हूं। एक रात को बुलाए और पिता अपने बेटे से कहा बेटा you are going to honour of this world, पूरे संसार के तुम मालिक बन जा रहे हो। और दूसरे दिन प्रातःकाल होते ही कि जाओ बेटा जंगल घूमो, बोलो क्या पड़ेगी उसके ऊपर। लेकिन न ममले वनवास दुख था। श्री राम जी फिर भी मुस्कुराते हैं, बी हैप्पी। हर एक परिस्थिति में मुस्कुराना सीखो। दुख सुख जिसमें दोनों रहते जीवन है वह गांव, तो कभी धूप कभी छांव।
तेरे कांटों से भी प्यार और तेरे फूलों से भी प्यार। ए ईश्वर, तूने अगर मखमली गद्दे दिए हैं तो कोई बात नहीं, अगर तू जमीन पर लेटाता है तो उसमें भी लेटने के लिए तैयार हो, उससे भी प्यार करो। अच्छा, सवा सौ वर्ष जीने का एक नुस्खा नोट करो आप। आज सवा सौ वर्ष जीने की तरीका बता रहा हूं आपको। हमारे आयुर्वेद में कहते हैं जीवे म शरदा शतम, सौ वर्ष जिए कम से कम। उसका तरीका क्या है कि भोजन आधा पेट कर, भोजन कितना करें? आधा पेट, बोरे की तरह ना भरें, जैसे होता है ना, बोरे को भरते हैं और फिर ऐसे ऐसे हिला करके फिर उसमें भरना शुरू करते हैं। तो भोजन आधा पेट कर और दुगना पानी पीव, तिगुना श्रम चौगुन हसी, वर्ष सवा सौ जीव। वाह वाह, क्या शुभ नाम है भैया जी का? जय जय। कल से आप जिन व्यास जी के सनद में ठाकुर जी के दिव्यतम चरित्रों को आप श्रवण करेंगे, ऐसे वालव्यास पंडित श्री शशि शेखर दुबे जी आपके बीच में विराजमान हो चुके हैं। इनके माध्यम से कल आप भगवान की सरस रस माधुरी युक्त वाणी को श्रवण करके जीवन में धन्यता प्राप्त करेंगे। कभी कभी YouTube channel में मैं देखता हूं कि वो कौन कौन लोग दिखाते हैं, बच्चे पूरी दुनिया भर की बातें बता देते हैं। चाणक्य किसी का नाम है, किसी का कुछ और नाम है। जो प्रश्न करो वो सारे प्रश्नों का उत्तर देने में उत्तर देते हैं। तो हमने इनको सुना तो हमने कहा चलो हमारे राम कथा और भक्ति के क्षेत्र में भी भगवान ने ऐसे बच्चों को संस्कार दिए हैं जो कथा को भी आपके सामने ला सकते हैं। बहुत अच्छी बात है। आज दुनिया के बच्चे मोबाइल और लैपटॉप में जहां अपने जीवन को नष्ट कर रहे हैं, ऐसे बालव्यास के रूप में आए हुए बच्चे ठाकुर जी की कृपा के साक्षात स्वरूप हैं। भगवान की मंगलमय कृपा।
तो भोजन आधा पेट कर, आधा पेट भोजन करे और दुगना पानी पियो, आधा घंटे बाद उससे दुगना पानी पिए। तिगुना श्रम चौगुन हंसी, और तीन गुना अधिक वर्क हार्ड, कठिन परिश्रम करें। जो गाड़ियां चलती नहीं है वो गैरेज में ही खराब हो जाती है। जो सासें उम्र चालीस वर्ष की बहू के आते से ही कहने लग जाती हैं अब तो बहू आ गई, मैं बूढ़ी हो गई, तो आराम से बैठो, तो उनके घुटनों में दर्द बहुत जल्दी शुरू हो जाता है। इसलिए बहू आ जाए तो भी गाड़ी को चलाते रहना, रवा करते रहना गाड़ी। तिगुना श्रम, तीन गुना, जितना भोजन किया उससे दुगना पानी पियो, उससे तीन गुना अधिक काम करो। और चौगुन हंसी, और उससे चौगुना हंसना, और ऐसा वैसा नहीं भारतीय हंसी, ठहाके मार करके, <laughs> ठहाके मार करके। अगर आप नहीं हंसोगे तो फिर वो हमारे योग गुरु रामदेव बाबा आएंगे, कहेंगे laughing is also good exercise. मुस्कुराओ, मुस्कुरा के गम का जहर जिसको पीना आ गया, ये हकीकत है कि जहां में उसको जीना। राम जी की, कृष्ण जी की यही विशेषता है, वे विषम से विषम परिस्थिति में न ममले वनवास दुख था। मुखाम्बुजश्री रघुनंदन समे सदास्तु सा मंजुल मंगल प्रदा। पर किसी किसी को भगवान ने ऐसी सूरत दी है कि चौबीसों घंटे उनके चेहरे पर बारह बजे रहते, हरदम मुंह लटकाए उदास ही बैठे रहे। अगर किसी ने पूछ दिया भाई साहब क्या हाल, स्वामी जी कट रही है, तो भगवान कहता देखो इस नालायक को कितना दिया और फिर भी कैसी रोनी सूरत लेकर के बैठा है। माँ बाप को वो बच्चे अच्छे लगते हैं जो हर परिस्थिति में उनके सामने खेलते मुस्कुराते हुए रहे। इसलिए भगवान के सामने कभी निराश चेहरा लेकर के मत जाओ, प्रसन्नता का चेहरा भरा हुआ लेकर के जाओ। हनुमान जी महाराज समझ गए कि आपने जो लक्षण बताए हैं ये ईश्वर के अतिरिक्त किसी के हो नहीं सकते। आप कह रहे हैं आपन चरित कहा मैं गाई, इतनी विषम परिस्थितियों के बाद में भी आप गीत गुनगुना सकते हो मेरे मालिक। तो कबहू जोगे वियोगी न जाके, कबहू जोगे वियोगे न जाके, देखा प्रगट बिरई दुखिता के, कबहू
जोगे वियोगे न जाके देखा प्रगट के आगे।
कबहू जोगे वियोगी न जाके, देखा प्रगट विरह दुखिता के।
कबहू जोग वियोग न जाके, देखा प्रगट दुख के।
प्रभु पहचाने परियु गए चरना,
प्रभु पहचान परु गए चरना।
सो सुख उमा जाए नहीं वरना।
सो सुख उमा जाए नहीं वरना।
पुलकित तन मुखे आवो न बचना,
पुलकित तन मुख आव न बचना।
देखत
देखत रुचिर
वेश की रचना।
पुलकित तन मुख आव न बचना। देखत रुचिर वेश के रचना।
श्री हनुमंत लाल जी महाराज पहचान गए कि मेरा मालिक का ही स्वरूप है और दूसरा कोई हो नहीं। इतनी विषम परिस्थितियां घट जाएं और फिर भी वो कहे मैं गा रहा हूं, तो प्रभु पहचान। जीवन में प्रभु को पहचान लो, जीवन का लक्ष्य यही है। और जिस वक्त तुम ईश्वर को पहचान लोगे तो फिर भगवान के, श्रीमद् भागवत में लिखा हुआ है कि इस श्रीमद् भागवत कथा को श्रवण करने से क्या होता है। का ये जो कथा है आत्मा को धुन देती है, धुल देती है। कर्णरंध्रेण स्वानाम भाव सरोरोहम धुनोति समलम कृष्णः सलिलस्य यथा शरत्। जैसे शरद ऋतु को प्राप्त करते ही नदियां पवित्र हो जाती हैं, ऐसे ही ये कथा श्रवण करने से हमारा जो हृदय है ना वो पवित्र हो जाता है, साफ हो जाता है, स्वच्छ हो जाता है। तो कथा श्रवण करके जिनका हृदय पवित्र हो गया है उनकी पहचान क्या है? काधौतात्मा पुरुषः कृष्ण पादमूलम न मुञ्चति मुक्ति सर्व परिक्लेशा पांथस्वा शरणम यथा।
भगवान की दिव्य मंगलमयी कथा को श्रवण करके पवित्र हो गई है जिनकी आत्मा, धौतात्मा पुरुषा कृष्ण पाद मूलम न मुंचति। अगर कथा से वस्तुतः आपकी आत्मा पवित्र हो गई है तो फिर आप भगवान के चरणों से रंच मात्र भी आप दूर नहीं जाएंगे। यही कथा का फल है। हनुमान जी ने यही किया, प्रभु पहचान। जो ही प्रभु को पहचाने तो क्या किया, प्रभु पहचान परियु गहे चरणा, चरण पकड़ करके गिर जाओ। और उसके बाद में आपके जीवन का जो वास्तविक आनंद है, वशिष्ठ जी महाराज ने नामकरण संस्कार करते हुए दशरथ जी से क्या कहा कि जो आनंद सिंधु सुखी राशि शी करते त्रैलोकी सुपासी, सो सुख धाम राम असे नामा अखिल लोक दायक बेसा।
दायक बेसा।
ये राम क्या है? सच्चिदानंद है। राम सच्चिदानंद दिनेशा, सच्चिदानंद रूपाय विश्वोत्पत्त्यादि हेतुवे। इसलिए प्रभु पहचान परिउ गह चरणा और सो सुख उमा। ये जब जब ऐसी स्थिति हनुमंतलाल जी महाराज के जीवन में अतिशय सन्निकटता राम जी की आती है तो शंकर जी महाराज रोने लग जाते हैं और शीतल हो जाते हैं। पार्वती जी कहती हैं क्या हुआ? बोले अब मैं कुछ कह नहीं सकता, क्योंकि हैं कौन वो? शंकर सुवन केसरी नंदन, स्वयं ही शंकर जी है महाराज हनुमंतलाल जी महाराज। ऐसे हनुमंतलाल जी महाराज चरणों में गिर पड़े।